शिरी शिवायन मुस्तव्याम हरर महादेव दोस्तो देगे बुद्धवार के दिन जरू कर लें कपूर के ये उपाय दूर होंगी जीवन में आरी सारी दिक्कत हैं दन से भरी रहेगी तिजोरी दोस्तो पूज्य गुरुजी पंडित प्रदिव मिश्लाई ने कुछ ऐसे अच्चु कुपाय बताएं जो कपूर से जोड़ हुए हैं दोस्तो इन उपायों को अगर कोई व्यक्ती बुद्धवार के दिन कर लेता है तो उसके घर की करीबी दूर हो जाती है पूज्य गुरुजी ने बहुती सकती चाली और काफी अच्चु कुपाय अपनी कतामा बताएं तो दोस्तो चलिए सुनते हैं पूज्य गुरुजी से इन उपायों के बारे में बुधवार के दिन गणेश जी को गुलाब के फूल के साथ साथ कपूर आर्पित करें उपाय कार्यक्षेत्र में आ रही दिक्कतों को भी कम करता है आप केवल गणेश जी के आगे नियमित साथ कपूर जलाएंगी तो भी आपको लाब होगा यदि आप बहुत दिनों से आर्थिक संकट से जूज रही हैं तो आपको घर की उत्तर दिशा में तिजोरी रखनी चाहिए और तिजोरी के अंदर आपको साथ कपूर की गोलिया और गुलाब का फूल रखना चाहिए ऐसा करने से आपकी तिजोरी में धन की कभी भी कमी नहीं होती है कपूर को यदि आप एक लाल कपड़े की पोटली में बांध कर मुख्य द्वारा पर टांग देती हैं तो यह और भी शुब होता है ऐसा करने से घर में किसी भी तरहे का अशुब समाचार और नकारात मकता नहीं आती है आप इस पोटली को अपने बेडरूम में भी रख सकती है बुद्ध ज्यान और विवेग का प्रतिधित्व करता है अगर आपको ज्यान की कमी के चलते अपने कार्यक्षेत्र में नुकसान सहन करना पड़ रहा है तो आप बुद्धवार के दिन अपने घर में शाम के समय साथ कपूर को एक साथ रख कर उसका दीपक मंदिर में रखें ऐसा करने से आपके बिगडे काम बन जाएंगे बहुत समय से यदि आप किसी प्रमोशन या फिर इंक्रीमेंट का इंतजार कर रही हैं तो आपको बुद्धवार के दिन गणेश जी को 101 कपूर के दीपक जलाने चाहिए ऐसा करने से आपका रुका हुआ धन आपको वापिस मिल जाएगा इतना ही नहीं अगर आपका धन कहीं खो गया है तो उसके मिलने के संकेत भी आपको मिलेंगे तो दोस्तों ये थे हमारे आज के उपाए अगर आपको पूझ गुरी जी द्वारा बताएगे उपाए अच्छे लगे हैं तो इन्हें ज्यादा स्यादा लाइक कर दें शेयर कर दें और नीचे कमेंड बॉक्स में सच्छे मन से जैस सिरी राम या जैबाविस्वदाम सरकार जरू लिख दें जिससे कि आपकी जो भी मनुकामना उसे बाला ही सरकार जल्दी से जल्दी पूरा कर दें